Hello friends, myself Nilesh Mhatre. आप सभी जानते हैं कि हम अलग अलग वेबसाइट को विजिट कर रहे होते हैं, टैबलेट पे या फिर आईफोन पे, मोबाइल पे या अलग अलग डिवाइसेस, डेस्कटॉप, लैपटॉप या कोई भी अदर डिवाइसेस पे हम लोग वेबसाइट देख रहे होते हैं। तो वेबसाइट देखते समय हमें ये भी एक्सपीरियंस आता है कि अलग अलग वेबसाइट अलग अलग टाइम पे लोड होती है। बहुत टाइम, कोई कोई वेबसाइट बहुत टाइम लेती है लोड करने के लिए, कोई कोई वेबसाइट में देखते हैं कि वो फ्यू सेकंड्स के अंदर लोड हो जाती है। कहीं कहीं ये भी एक्सपीरियंस आता है कि इमेजेस लोड होने में बहुत सारा टाइम ले रहा है। कहीं पे कहीं ये भी देखते हैं कि कोई कोई एरर्स आ जाते हैं या फिर not reachable website करके भी दिखाई देता है। तो ये सारा जो एक्सपीरियंस आ रहा होता है, तो ये सारा एक्सपीरियंस इसलिए आता है क्योंकि वेबसाइट ऑप्टिमाइजेशन नहीं की होती है। तो वेबसाइट स्पीड लोड ऑप्टिमाइजेशन करने के लिए हमें बहुत सारे तरीके होते हैं। तो इस वीडियो में हम वही सीखेंगे कि वेबसाइट किस तरीके से ऑप्टिमाइज की जाती है। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब करें हमारा चैनल DigiReload और बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे हमारी जो रेगुलरली वीडियोस अपलोड होती हैं अलग अलग टॉपिक पे, technology, marketing, digital marketing, lifestyle के ऊपर, उसके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे, जिससे आप वो वीडियोस व्यू कर सकते हैं। चलो आइए जानते हैं कि वेबसाइट लोड होने के लिए कौन कौन सी चीज़ें बहुत ज़रूरी होती है। तो उसमें सबसे पहले है Hosting. आप सभी जानते हैं कि हम अलग अलग वेबसाइट देख रहे होते हैं या विजिट कर रहे होते हैं तो लोड कहीं कहीं स्लो होता है, कहीं फास्ट होता है, कहीं देखते हैं कि इमेजेस लोड नहीं होती है। तो ये सारा जो इम्पैक्ट होता है वो Hosting की वजह से होता है, क्योंकि Hosting में अलग अलग टाइप होते हैं। एक तो होता है शेयर Hosting, एक डेडिकेटेड Hosting, एक VPS hosting. तो शेयर Hosting में एक ही सर्वर पे बहुत सारे वेबसाइट, मतलब अगर देखा जाए तो एक सर्वर है तो उसमें 200 से 300 वेबसाइट होती है, और उस वेबसाइट में अगर हमारी वेबसाइट हो तो वो तो कहीं ना कहीं स्लो ही लोड होगी, तो वो लोड करने के लिए बहुत कम टाइम लेता है। लेकिन अगर हमारा छोटा सा बिजनेस है और उसका इम्पैक्ट ज़्यादा कुछ नहीं है तो उसके लिए अगर हम यूज़ करें शेयर Hosting तो ठीक है। लेकिन अगर हमें ग्लोबली बिजनेस एक्सपांड करना है तो शेयर Hosting पे ना जाते हुए डेडिकेटेड या VPS hosting हम लोग यूज़ कर सकते हैं। डेडिकेटेड Hosting जो होती है वो एक डेडिकेटेड सर्वर होता है अपने वेबसाइट के लिए, जहां पे सारा कंटेंट एक ही सर्वर पे रखा होता है, उसके अंदर कोई भी वेबसाइट नहीं होती है। लेकिन VPS server जो होता है, एक डेडिकेटेड सर्वर पे अलग अलग VPS server बनाए जाते हैं, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क, और उस वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क में इंडिविजुअल वेबसाइट्स होती है। उसमें ज्यादा से ज्यादा एक VPS server पे 4 से 5 वेबसाइट्स होती है, उससे ज्यादा वेबसाइट नहीं होती है। लेकिन वो वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क होने से एक डेडिकेटेड उसको बैंडविड्थ, रैम और अलग अलग कैपेसिटीज दी होती है, तो उससे हमारी वेबसाइट लोड टाइम और भी बढ़ता है। तो लेकिन ये चीज़ है कि हम लोग की वेबसाइट लोड होने के लिए अलग अलग Hosting होती है। तो रिकमेंडेड Hosting है कि VPS पे जाए या फिर डेडिकेटेड Hosting पे जाए, क्योंकि इससे क्या होगा कि जहां पे भी अगर हम ग्लोबली एक्सपांड करना चाहते हैं हमारा बिजनेस और हमारी वेबसाइट वहां पे कोई भी देख रहा है तो with in a few seconds वो लोड हो पाए।
नेक्स्ट पॉइंट है Compress Images. आप सभी जानते हैं कि मैंने जैसे कि पहले भी बोला कि हम जब भी वेबसाइट लोड करते हैं तो इमेजेस लोड होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, क्योंकि उसका रीज़न भी है कि वो इमेजेस की साइजेस बहुत बड़ी बड़ी होती है। कोई कोई इमेजेस 600 500 KB की यूज़ करते हैं, कोई कोई 1 MB 2 MB की इमेजेस भी वेबसाइट पे लोड करने की कोशिश करता है। तो अलग अलग साइजेस की वजह से वो इमेजेस लोड होने में बहुत ज़्यादा टाइम लेती है। तो कभी भी वेब ब्राउज़र पे मतलब वेबसाइट पे हमें जो इमेजेस होती है वो 72 DPI में ही होनी चाहिए, जिससे वो वेब रेजोल्यूशन है, जिससे वो इमेजेस की साइज भी कम हो जाए और दिखने में भी अच्छे दिखे और वो लोड टाइम भी कम ले। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर देखें कि हम 1 MB की इमेज 300 DPI में है, तो अगर 72 DPI में कन्वर्ट करते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा 60 to 70 KB की बनेगी। तो इतनी छोटी इमेजेस बन जाती है लेकिन क्वालिटी रिड्यूस नहीं होती है। तो इस तरीके से हमें हर एक इमेजेस को जो भी हम इमेजेस अपलोड कर रहे हैं सर्वर पे, वो ऑप्टिमाइज मतलब साइज कम करके अपलोड करनी है। और ऊपर से और एक चीज ध्यान रखनी है कि जो भी सर्वर हम यूज कर रहे हैं, मतलब डेडिकेटेड और VPS server जो यूज कर रहे हैं, उस सर्वर पे कॉम्प्रेस जो जिप होता है वो ऑन करके रखना है, जी जिप, क्योंकि कॉम्प्रेस जिप ऑन करने से जो भी साइज इमेज की है, फॉर एग्जांपल 300 KB की इमेज अगर हमने सर्वर पे अपलोड किया और सर्वर साइड कॉम्प्रेस ऑन रखा है तो वो 300 KB की इमेज ऑटोमेटिकली 150 KB की बन जाएगी, मतलब 50% साइज रिड्यूस हो जाती है। अगर इसी प्रकार से अगर देखें कि एक वेबसाइट की साइज टोटल 4 MB की इमेज साइज है और कंप्रेस इमेज अगर मैंने एक्टिव किया है तो 4 MB की जगह 2 MB ही लोड लेगा। तो यही है कि हमें जो भी है कि वेबसाइट पे कंप्रेस इमेजेस करना बहुत ज़रूरी होता है। वो एक तो लोकली हमें इमेजेस कंप्रेस करके अपलोड करनी है और सर्वर साइड कंप्रेस भी ऑन रखना है, फॉर एग्जांपल gzip on रखना है। हम सभी ने देखा होगा वेबसाइट पे बहुत बार रीडायरेक्शन हो रहा होता है। फॉर एग्जांपल अगर हम कोई वेबसाइट पे विजिट करते हैं तो एक वेबसाइट से दूसरे वेबसाइट पे जाता है या दूसरे पेज पे रीडायरेक्ट होता है। कहीं कहीं हम फॉर्म भरते हैं या फिर सबमिट करते हैं तो Facebook पे जाता है, Facebook से वापस रिटर्न आता है। फॉर एग्जाम्पल हम कोई सोशल मीडिया का लॉगिन यूज कर रहे हैं तो Facebook पे जाता है, फिर Facebook से रिटर्न आता है। शेयरिंग में भी वैसे ही होता है कि हम शेयरिंग लॉगिन करते हैं और जाता है और फिर रिटर्न आता है। लेकिन कहीं कहीं जो प्रोग्रामर होते हैं कहीं कहीं मिस्टेक्स भी कर रहे होते हैं, तो वो बहुत सारा रीडायरेक्शन उस पर लगाया होता है। तो रीडायरेक्शन एक तो रिड्यूस करना है, जहां पे नेसेसरी है वहां पे यूज करना है। अगर हमने ज्यादा रीडायरेक्शन यूज किया तो क्या होता है कि कहीं कहीं ब्राउजर पे ब्लॉक किया हुआ होता है जावास्क्रिप्ट, तो वहां पे रीडायरेक्शन ब्लॉक हो जाता है और वेबसाइट लोड नहीं होती, वो पूरी तरह से ओपन नहीं होती है। तो वो एक इम्पैक्ट करता है वेबसाइट के परफॉर्मेंस के ऊपर, स्पीड के ऊपर। तो इसलिए वेबसाइट में रीडायरेक्शन को बहुत अच्छे से मायने रखना है कि उस रीडायरेक्शन जितने कम हो, जहां पे नेसेसरी हो। फॉर एग्जाम्पल जहां पे Facebook या गूगल लॉगिन यूज करें वहां पे यूज किया तो ठीक है, लेकिन जहां पे हम ये चीजों का यूज ही नहीं कर रहे, जहां पे डायरेक्टली हम लोग उसको दूसरे पेज पे भेज सकते हैं वहां पे रीडायरेक्शन करके भेज रहे हैं तो गलत है। तो वो चीजें यूज नहीं करनी है हमें। रीडायरेक्शन जितने रिड्यूस कर सकते हैं उतना बेनिफिशियल है वेबसाइट स्पीड लोड और ऑप्टिमाइजेशन के लिए।
नेक्स्ट पॉइंट है कैश your web pages. आप सभी जानते हैं कि वेबसाइट लोड होती है, हम लोग देख रहे होते हैं, सेकेंड टाइम लोड होती है उतना ही टाइम लेता है, थर्ड टाइम लोड होती है उतना ही टाइम लेता है। तो वो टाइम रिड्यूस करने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है cache your web pages. For example जो भी HTML है, CSS है, जावास्क्रिप्ट है वेब पेजेस पे, वो लोकली स्टोर हो जाने चाहिए। वो लोकली कहाँ पे होते हैं? कैशे में और कुकीज में स्टोर हो जाते हैं। उसके लिए यूज होता है कि हम हमारे वेब ब्राउजर पे कुकीज ऑन रखें, कैशेज ऑन रखें। फॉर एग्जाम्पल हमें देखने के लिए मिलता है कि आजकल ट्रेंड चल रहा है कि गूगल ने कंपलसरी किया है कि आप जो भी वेबसाइट हो वहां पे कुकीज और कैशेज अलाउड है तो ओके करो, क्योंकि वो बोलता है कि आप स्टोर कर रहे हो तो ओके करो। फॉर एग्जांपल क्या होता है कि इसमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन होती है जो लोकली स्टोर हो जाती है, तो गूगल बोल रहा है कि आप पहले परमिशन दो, हम स्टोर कर रहे हैं इसलिए, क्योंकि गूगल एनालिटिक्स भी वही करता है कि लोकली जो स्टोर हुआ है वैल्यूज उसको भी पिकअप कर रहा होता है, तो उसको हम अलाउ करते हैं तो वो पिकअप कर लेता है, नहीं तो वो छोड़ देता है वैल्यू कि वो नहीं देख पाता है। तो इसके लिए कैशेज क्या करता है कि नेक्स्ट टाइम जब हम वेबसाइट पे आते हैं और उसी वेबसाइट को विजिट करते हैं तो लोकली जो स्टोरेज हुआ हुआ जो भी पेजेस है, जावास्क्रिप्ट है, वो वहां से पहले उठाता है और स्टोर करता है। फॉर एग्जांपल अगर कोई वेबसाइट 5 MB की है और फर्स्ट टाइम लोड होने में 5 MB size लिया है और 10 सेकेंड्स लिया है, तो सेकेंड टाइम वो लोड करने के लिए सिर्फ 2 सेकेंड्स लेगा और 700 टू 400 KB के अंदर ही वो लोड हो जाएगी। तो इतना डिफरेंस हो जाता है जब भी हम कैशे और ब्राउजर कैशे ऑन कर लेते हैं और कुकीज ऑन कर लेते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारे वेबसाइट पे कैशे ऑन करे, ब्राउजर पे डिफाइन करके रखे, HTXS में भी डिफाइन करके रखे कि कैशे ऑन है और सर्वर साइड भी कैशे ऑन रखे, जिससे हमारी वेबसाइट की लोड टाइम बढ़े। नेक्स्ट पॉइंट है Differ लोडिंग। आप सभी जानते हैं कि वेबसाइट लोड होती है तो बहुत सारे फाइल्स कंटेन करती है। उस कंटेन करने में बहुत सारी जावास्क्रिप्ट फाइल होती है, CSS files होती है या इमेजेस होते हैं। तो आप सभी ये काम कर सकते हैं कि जो फाइल अनवांटेड है, मतलब वो फाइल फर्स्ट टाइम लोड नहीं हुई तो भी चलेगा, वो नेक्स्ट टाइम लोड होना चाहिए या डिले लोड होना चाहिए, तो उसके लिए यूज कर सकते हैं Differ लोडिंग। डिफर हम जावास्क्रिप्ट में डिफाइन कर सकते हैं या उसको अनसिंक्रोनाइज भी कर सकते हैं, जिससे क्या होता है कि जो फर्स्ट प्रायोरिटी हो फर्स्ट लोड हो जाएगी, जो डिफर प्रायोरिटी हो लास्ट में लोड होगी। उससे पहले तो हमारा वेब पेज पूरा लोड हो गया होगा। तो यही चीज़ है कि ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि हमें Differ लोडिंग भी डिफाइन करनी होती है, क्योंकि वेबसाइट के लोड टाइम बढ़ने के लोड टाइम कम होने में वो फायदेमंद होता है। तो इसलिए देखा जाता है कि हम Differ लोडिंग में जितना सिंक्रोनाइजेशन करें वो बेनिफिशियल होता है। और एक चीज इसमें बहुत मायने रखती है कि जो भी फाइल्स है, फॉर एग्जांपल CSS file है, जावास्क्रिप्ट फाइल है, HTML file है, मोस्टली हम HTML file को मिनिमाइज नहीं करते, लेकिन HTML file को भी मिनिमाइज किया तो भी चलता है, CSS file को भी किया। मिनिफाई मतलब क्या कि जो भी हमने लिखा है, लिखते समय हम देखते हैं कि बहुत सारा स्पेस होता है, अनवांटेड होता है, बहुत सारे लाइंस यूज करते हैं, जितने लाइंस यूज करेंगे उतने बाइट्स बढ़ जाते हैं। फॉर एग्जांपल अगर 400 KB की फाइल्स है और उसको मिनीफाई किया तो 50 KB की बन जाती है, तो इतना रिड्यूस हो जाती है, जिससे फाइल रिड्यूस होने से हमें बेनिफिट ये भी मिलता है कि हमारा वेबसाइट का जो पेज है उसको लोड करने के लिए टाइम भी कम मिल जाता है, मिनीफाई भी हो जाती है और अनवांटेड जो कैरेक्टर्स होते हैं या स्पेस होता है वो भी सब निकल जाता है। तो ये बेनिफिशियल है कि हमें Differ लोडिंग और मिनीफाई फाइल्स करनी जरूरी होती है। वेबसाइट ऑप्टिमाइजेशन में लास्ट पॉइंट है CDN। CDN का फुल फॉर्म है Content Delivery Network. CDN सबके लिए एप्लीकेबल नहीं होता, क्योंकि फॉर एग्जांपल अगर मुंबई में किसी का बिजनेस है और वो विद इन मुंबई वो बिजनेस कर रहा है तो CDN की जरूरत नहीं होती है। लेकिन जिसका बिजनेस मुंबई में है और वो इंडिया के हर एक सिटीज में वो बिजनेस कर रहा है तो CDN की जरूरत जरूर होती है। फॉर एग्जांपल अगर देखा जाए किसी की वेबसाइट थ्रू बिजनेस है, ई कॉमर्स बिजनेस है और वो मुंबई से बिजनेस रन कर रहा है, लेकिन उसको ज़्यादा ट्रैफिक दिल्ली से या कोलकाता से या मद्रास से आ रहा है, तो मोस्टली वहाँ पे अगर बहुत ज़्यादा एंगेजमेंट है तो वहाँ पे CDN रखना ज़रूरी होता है। CDN का काम क्या होता है कि जो भी कंटेंट यहाँ से जो पब्लिश हुआ है तो वहाँ पे एक छोटा सा हब बना देता है जहाँ पे वो कंटेंट सारा स्टोर करता है और वहाँ के जो लोकल यूजर्स है उनको जो डिलीवरी है कंटेंट की, वेबसाइट की जो भी पेजेस की या डिलीवरी है डेटाबेस की, वो उस CDN network से भेजता है। तो CDN का यही काम है कि जितना फास्ट लोड करे वो बेनिफिशियल होता है। लेकिन बड़ी बड़ी कंपनीज लार्ज स्केल या मल्टीनेशनल कंपनीज ही CDN services use करती है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली है, लेकिन CDN ही भी बहुत हेल्पफुल है वेबसाइट ऑप्टिमाइजेशन में और वेबसाइट के स्पीड लोड में। ये थे कुछ टिप्स वेबसाइट ऑप्टिमाइजेशन के लिए और वेबसाइट स्पीड लोड कम करने के लिए। और ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल DigiReload और बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे हमारे जो रेगुलरली वीडियोस अपलोड होते हैं यूट्यूब पे, जिसकी नोटिफिकेशन आपको आए और आप वो देख पाए। Thank you.